नमस्कार दोस्तों हमारे उन्टूब चैनल में आपका फिर से हर्दिक स्वागत है तो मित्रो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे पती पत्नी के बीच अनुबन को कैसे दूर करें पती पत्नी के बीच अनुबन को दूर करने के उपाई के बारे में पती पत्नी के बी दिन लडाई जगडे होते रहते हैं, और आपके नियंतर से बाहर होते जा रहे हैं, आपके पत्नी, चाहे आपके पत्नी हो या पत्नी हो दोनों के लिए टोड़ का उपाई काम करें, तो आपको चिंता करने की कोई जुरूरत नहीं है क्योंकि आज हम आपको ऐसे टोटके के बारे में बताने चारे ही है जिनकी साहिता से ने सिर्फ पत्थी पत्नी में होने वाले लड़ाई जगड़े को रोग पाएंगे अगर आप एक पत्नी को भी अपने वश्मिक कर पाएंगे आप अगर आप एक पत्नी है तो अपने पत्नी को भी अपने वश्मिक कर पाएंगे पती पतनी के जगड़े दूर करने के उपाई यदि पती पतनी में आपसी अदवेद रहते हैं तो प्रतेक रूंगलवार को सुन्दरपान का पाठ करें इसे घर में प्रेम की वावना उत्पर होती है पती पतनी में अनुबर दूर करने का दूसर उपाई अकसर पती-पत्नी के भी छोटी-छोटी बातों को लेकर जड़ाई जगड़ा उत्पर हो जाता है तो ऐसे में पती-पत्नी हर सिंगाल की टेहनी को एक छोटा सा टुक्रा चांदी की कवच में भरवाकर अपने गले या बामे किसी भी सुब्दिन धान कर ले तो उनके लीज की क्लहें आपसी प्रेम प्रिवर्थित हो जाएगे तीस हो पाई है पती अगर आपको ग्या नहीं करता हूँ तो आपको ग्या करना चाहिए प्रतिगीन प्रात्यकाल समाल करने के बाद घर में पूजस्थल में सिवतार्त गनपती की पूजा करके उन्हें मूती चूप के लड्डू का भोग लगाए और भोग लगाने के बाद उस लड्डू को पती बतनी के हैं दोनों कर ले तो उनके बीच होने वाले लडाई जगडे समाप्त हो जाते हैं अल्बंद दुर हो जाते हैं तो अगर आप भी प्रेशान हैं अपने हर दिव के लाई जगडे से आप भी चाहते हैं एक खुश शादी शुदा जीवन जीना तो इस वीडियो में जो टोटका बताया गया है उसका प्रियोग करके कोई भी पत्ति पत्नी अपने बीच के अन्वाद को दोर कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए आप हमारे दिये वे नंबर तर संपर्द करें इस वीडियो को अंतर देखने के लिए आप सभी का बहुत दन्यवाद नमस्त